आज खुदिराम बोश जी का जन जनती है और ऐसा एक्सपेक्टेशन था कि आज खुदिराम बोश जी का 130 जन जनती पर कॉर्परेशन के तरब से कुछ सफाई कारे किया हो जाना चाहिए था और सासत में यहां पर कुछ प्रोग्राम का आयोजन करना चाहिए था बट सडेन हम लोगों ऐसे खुद समझ में आया और चले हम लोग की देखने के लिए कि क्या जन जनती पर कुदिराम बोश जी के स्टेचियों जितने भी है उनका क्या स्थिति है तो देखने को मिला कि किस तरह से जरजर अवस्ता आप देखिए यहां का कितने गंदगी है कम से कम आज के दिन इनका जन्म दिन के उप्लक्ष में कुछ न कुछ ऐसा कॉर्परेशन के तरफ से प्रोग्राम होना चाहिए था ऐसा एक्सपेक्टेशन था पूरे समाज का और साथ साथ में हम लोगों क अριं चेशेडिव से आज ऍहुत को साफ कर नेके बाद यहां पर दीप प्रजूलित करेंगे मल्यार्पन कड़के एक छोटा सा'll प्रोग्राम यहां पर अरैंज करेंगे कुछ ना कुछ आज के दिन तो होना चाहिए थे पूरे चातर समाज का एक आज का दिन विस्वास था कि कुछ ना कुछ होना चाहता है बट यहां आने के बाद एकदम उल्टा पड़ गया है आने के बाद एकदम लग रहा है कि इस तरह से कॉर्परेशन का बरताव हमारे महान बीर पूरुशों के लिए बहुत ही दुख जनक है बहुत ही दुखाद है और आशा करते हैं कि आगा फाई या उनका देख रहाओ का काम करना चाहिए और यदि कॉर्परेशन नहीं कर सकती है तो कुछ ऐसे मुझे लगता है कॉर्परेशन के इनिशेटिव से ही कि लोकल कमेटी जैसे लोकल लोग जो जहां पर है स्टेची उनके यहां पर कुछ ऐसे कमेटी बना दिया जाना कॉर्परेशन के तरफ चे पाच लोगों का चार लोगों का जो स्टेची को जो जितने भी स्टेची को देखरे खाओ करें साफ करें ताकि वहां पर एक अच्छा वातावरन बना रहे और विधार्थी परिशन